Hi guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाऊंगी ऐसी रेसिपी जो मछली चिकन को भी भूल जाएंगे और पनीर भी भूल जाएंगे। ऐसी रेसिपी जो चावल या रोटी के संग खाइए तो उंगली भी चट करके खाएंगे। इतना टेस्टी और इतना आसान और इजी तरीके से बना हुआ है। और मेरे वीडियो अगर अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना और मेरे चैनल में नई हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो ये बनाई हूँ मैं छेना बॉल्स करी। अगर दूध आपका फट जाए तो छेना को ऐसे बॉल्स बना के आप उसकी सब्ज़ी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही इजीली। तो छेना को मैंने ऐसे फट गई थी तो उसको छेना को फाड़ के निकाल के और वही छेना को उसमें मैंने एक चम्मच मैदा ऐड करके उसको मिक्स में थोड़ा घुमा दी तो बहुत ही स्मूथ बन जाएगी। नहीं तो आप हाथ से भी ऐसे रगड़ रगड़ के मसल सकते हैं प्लेट में। तो उसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और उसको हाथों से लेके अगर थोड़ा ज़्यादा सूखा गीला गीला लगता है तो थोड़ी सी और मैदा या अरारोट मिक्स कर सकते हैं। तो उसको हाथ में तेल लगा के एक छोटा छोटा बॉल बना के प्लेट में रख लेना है। तो मैंने सबको छोटा छोटा बॉल बना के एक प्लेट में ले ली हूँ। तो उसको हम अभी तेल मैंने कढ़ाई में ले ली हूँ और तेल जैसे गर्म हो जाए तो उसके अंदर हम सारे बॉल्स को ऐड करेंगे। तो एक साथ मैंने सारे बॉल्स को ऐड नहीं की हूँ क्योंकि एक दूसरे में चिपक जाएंगे। तो मैंने ऐसे चार पांच पहले डाली आधा, तो जैसे ही नीचे से गोल्डन ब्राउन हो जाए फिर उसको आप पलट देना है। तो उलट पुलट करके ये भी बहुत जल्द ही फ्राई हो जाएगी। लो टू मीडियम कर लेना है, नहीं तो जल जाएगी। तो पाँच मिनट के अंदर ये जैसे ही चारों तरफ गोल्डन हो जाए तो उसको हम एक दूसरे प्लेट में निकाल देंगे। और जो बाकी था उसको भी मैंने इसके अंदर डाल के उसको भी इसी तरह है गोल्डन ब्राउन होने तक हम उसको फ्राई कर लेंगे। बहुत ही इजी तरीके से और जल्दी भी बन के रेडी होती है। अब छेना को फाड़ के पनीर डालते हो तो उसको प्रेस करके बांध के दो तीन घंटा रखना पड़ता है और पनीर बना के उसको बनाते हैं। लेकिन ये ऐसे नहीं, डायरेक्ट छेना को ही आप तुरंत ही उसको बना सकते हैं। एकदम पनीर से भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसके अंदर मैंने थोड़ी सी आलू भी ऐड करूँगी। इसके लिए मैंने आलू को छोटे छोटे टुकड़े में कट करके उसमें कॉर्नफ्लावर डाल के इसको भी तेल में मैंने फ्राई करके निकाल दी हूँ। तो उसी तेल के अंदर हम बनाएंगे। तो अभी दोनों फ्राई हो गया। तो जिसी मिक्सी जार में मैंने इसको मिक्स की थी छेना को, तो मैंने धोया नहीं था, उसी के अंदर ही हम मैंने डाल दी हूँ प्याज, एक प्याज को छोटे कट कट करके ले ली हूँ और लहसुन चार पाँच, अदरक एक इंच के, एक टमाटर और चार पाँच काजू सबको ऐड करके और वही छेना का पानी था तो उसमें ऐड करके मैंने उसको प्योरेट बना दी हूँ। तो ये मसाला तैयार हो गया इसके लिए। और एक प्याज को मैंने छोटे छोटे टुकड़े में कट करके रखी थी और उसी तेल में बचा हुआ तेल में ही मैंने सारे खड़े मसाले, इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग सब डाल के और प्याज डाल को उसको मैंने थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन होने तक उसको फ्राई करेंगे। ये जैसे थोड़ा सा ब्राउन होने लगे तो उसके अंदर जो भी सब मसाला हम बना के रखे थे पीस के उसके अंदर ऐड कर देना है। तो इसको तेल से मसाला सेपरेट होने तक, तब तक लो टू मीडियम फ्लेम में उसको भूनना है। तो जब आधी भुन जाए तो उसके अंदर हम सारे मसाले ऐड कर देंगे। सूखी मसाले तो हल्दी, मिर्ची, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो आप चाहो आप ऐड कर सकते हो। पनीर मसाला भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो गरम मसाला भी। और स्वाद के अकॉर्डिंग मैंने नमक ऐड कर दी। और अब जब तक तेल से मसाला अलग नहीं हो जाते तब तक हम लो टू मीडियम में ही उसको थोड़े थोड़े देर में चम्मच को घुमाते रहना है और भून लेना है। और इसी स्टेज में ही मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर दी, क्योंकि कसूरी मेथी की फ्लेवर से टेस्ट उसका दोगुना बढ़ जाएगी। तो अभी ये देखो, और भी ये अच्छी तरह से मसाले तेल से छूट चुका है, अलग हो चुका है दोनों को। तो इसी स्टेज में मैंने इसमें पानी ऐड कर और आपको जितना ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। अगर कम ग्रेवी चाहिए तो कम दे सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड की, इसका मतलब दो ग्लास ऐड की। और जब ये डाल देंगे ना इसके अंदर उबाल के पानी कम हो जाएगी जूस। तो आलू भी ऐड कर दी, तो आलू को भी इसके अंदर पाँच मिनट तक उबालने देते हैं। तो उसके बाद ये जो छेना को बॉल, छेना की बॉल को हम फ्राई करके रखे थे उसको भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो ये बॉल्स जब उसके अंदर जाएगा तो उसी के अंदर रह के फिर भी हम पाँच मिनट और उबालेंगे। और आपको जिस, जितना ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप बंद कर सकते हैं गैस को। तो मैंने अभी बंद कर दी। तो इसके अंदर धनिया और थोड़ी सी देसी का घी ऐड कर दी। अब उसको ऐसे पाँच मिनट के ऐसे ही छोड़ देंगे, उसके बाद हम सर्व करेंगे। तो सारे ग्रेवी के अंदर ये छेना ले लेगी और एकदम स्मूथ सा छेना बॉल्स करी बन के रेडी हो जाएगी। आप चावल के संग खाइए, रोटी के संग खाइए, मेहमान आए तो भी आप ऐसे बना के सर्व कीजिए, आपका तारीफ़ करेंगे। बहुत ही यमी और टेस्ट बन के तैयार होती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कर देना। बाय फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।